हाय फ्रेंड्स, मैं Dileep shrivastav आज आप लोगों के अपने यूट्यूब चैनल वाईफाई एग्ज़ाम में स्वागत करता हूं। आज दूसरा पार्ट मैंने जैसे लास्ट क्लास से में क्लासेस में आप लोग को ये बताया था, नंबर सिस्टम का एक पार्ट था जिसे हम लोग बोलते थे UNIT PLACE VALUE। तो UNIT PLACE VALUE part one था। आज हम लोगों को UNIT PLACE VALUE part two निकालना सिखाऊंगा कि UNIT PLACE part two में क्या होगा। मतलब चार तरह का UNIT PLACE VALUE निकालने सिखाना था हम लोग को। तो ये जितने भी एग्ज़ाम में आए हुए हैं अब तक जो है पंद्रह सालों के ड्यूरेशन में जो भी एग्ज़ाम में आए हुए हैं उन्हीं चीज़ों को मैं आपको टॉपिक वाइज कराऊंगा। तो इसका part two, UNIT PLACE part two, UNIT PLACE part two मतलब इकाई स्थान का जो मान निकालना था, पार्ट वन था। आज ये पार्ट टू सिखाने चल रहा हूँ कि पार्ट टू हम लोग को कैसे निकालना होगा। तो आप लोग को ये चीज़ें आपको ये बताना चाहूँगा कि मैंने बताया था कि पावर वाली वैल्यू को कैसे निकालते हैं। अगर आपके सामने कोई अगर मल्टीप्लाई की वैल्यू आ गई, जैसे आपको ये करना हो कि कोई बोले कि thirteen into fourteen into eighteen into sixteen into two hundred twenty three, इसका UNIT PLACE की वैल्यू क्या होगी। अगर इसे सॉल्व करें हम लोग, इसे सॉल्व करने के बाद जो इसके UNIT PLACE पर वैल्यू आएगी, इकाई अंक पर जो मान आएगा उसका मान क्या होगा। तो ऐसा तो नहीं करेंगे कि पूरी वैल्यू को हम लोग निकालना स्टार्ट कर देंगे, पूरा मल्टीप्लाई करें और मल्टीप्लाई करने के बाद चेक करें कि इसका UNIT PLACE क्या आया। सिंपल सी बात है, सबसे पहले हम लोग को UNIT PLACE की वैल्यू को लेकर चलना है। तो UNIT PLACE की वैल्यू तीन थी और ये चार है, तो तीन इंटू चार का मल्टीप्लाई किया तो बारह हुआ। बारह में UNIT PLACE क्या हो गया, तीन इंटू चार किया तो बारह, बारह का UNIT PLACE क्या हो गया, दो। अब दो के बाद अगला UNIT PLACE क्या है, एट है, तो दो में आठ का मल्टीप्लाई करेंगे तो टू इंटू एट सिक्सटीन होता है, तो सिक्सटीन का UNIT PLACE क्या है, छः हो गया। अब अगला मल्टीप्लाई क्या हो गया इसके UNIT PLACE में, तो छः इंटू छः का मल्टीप्लाई करेंगे तो छत्तीस आ जाएगा। अब इसका UNIT PLACE क्या हो गया, छः, छः में फिर पाँच का मल्टीप्लाई करेंगे तीस हो गया, इसका UNIT PLACE क्या हो गया, जीरो। सॉरी छः में हम लोग को मल्टीप्लाई करना होगा, यहाँ तीन का, फाइव नहीं था थ्री था, तो सिक्स इंटू थ्री क्या होगा, एटीन, तो इसका UNIT PLACE क्या हो गया, एटीन। मतलब इस तरह की अगर UNIT PLACE आपको निकालना हो तो यहाँ पर UNIT PLACE की जो वैल्यू आई वो आ गई एट आ गई। तो दूसरे टाइप में ये बताना था कि अगर मल्टीप्लाई के रूप में कोई वैल्यू दी गई हो और उसका UNIT PLACE का मान आपको निकालना हो तो आप कैसे निकालेंगे। जस्ट एक एग्जाम्पल छोटा सा और लेकर आपको समझाना चाहूँगा कि सबसे पहले हम लोग को UNIT PLACE की वैल्यू को पकड़ कर चलना है कि UNIT PLACE को कैसे निकालेंगे। तो एक वैल्यू मैंने लिख दिया कि three zero seven into one two five eight into one nine three two into seven three one.
अब इसका मल्टीप्लाई करने के बाद इसका जो यूनिट प्लेस आएगा उसके यूनिट प्लेस की वैल्यू क्या होगी, इसे हम लोग कैसे निकालेंगे, ये सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो यहाँ पर भी यूनिट प्लेस लेकर चलेंगे हम लोग। तो सात इंटू आठ किया तो सात इंटू आठ किया तो छप्पन मिला, फिफ्टी सिक्स, इसका यूनिट प्लेस हो गया छः। अब अगला यूनिट प्लेस क्या यहाँ पर है, दो है, तो छः इंटू दो किया तो ये बारह हो गया, इसका यूनिट प्लेस क्या हो गया, दो। अब दो के बाद अगला यूनिट प्लेस क्या है, वन है, तो टू इंटू वन किया तो क्या हो गया, टू आ गया। तो इसका जो यूनिट प्लेस होगा, तो यहाँ पर यूनिट प्लेस की जो वैल्यू आ गई आपके पास टू आ गई। तो कभी भी मल्टीप्लाई के रूप में कोई वैल्यू दिया हो, अगर उसका यूनिट प्लेस निकालना हो तो ऐसे निकाल सकते हैं, इसमें कोई तो प्रॉब्लम है नहीं आपको, प्लस माइनस में तो कोई दिक्कत ही नहीं होगी, मल्टीप्लाई में अब प्रॉब्लम आती है। अब इससे रिलेटेड आपको मिक्स कर कर क्वेश्चन बता रहा हूँ, जो लास्ट क्लास में बताया था और जो इसको बताया था, इन दोनों को मिक्स कर कर अब एक क्वेश्चन क्या पूछ देते हैं पेपर वाले और कैसे पूछे गए हैं उनके बारे में डिस्कस करना चाहूँगा कि उसको वैल्यू कैसे निकालते हैं। जैसे एग्जाम्पल के रूप में प्लस या माइनस के रूप में वैल्यू दी गई होती है। सपोज करें कि आपके पास एक वैल्यू दिया है three one seven to the power two one two one six है। अब प्लस दे दिया यहाँ पर, प्लस दे दिया कि वन एट वन टू है, इसका पावर है टू नाइन। फिर आपके पास दे दिया मैंने कि थ्री वन फाइव है और इसका पावर जो है थ्री जीरो वन एट है, थ्री जीरो फाइव एट है। अब इसकी वैल्यू का यूनिट प्लेस निकालना हो तो क्या होगा, तो ऐसा तो नहीं हो कि इसको हम लोग सॉल्व करेंगे और सॉल्व करने के बाद यूनिट प्लेस निकालेंगे। सिंपल सी वैल्यू है कि क्वेश्चन नंबर ये थ्री है। अब सभी वैल्यू का यूनिट प्लेस निकालेंगे और यूनिट प्लेस निकालने के बाद इसे हम लोग सॉल्व कर लेंगे और जो यूनिट प्लेस आएगा वही हम लोग के यूनिट प्लेस की वैल्यू का मान होगा। तो ये तो पहली क्लास में ही आपको बता चुका हूँ कि अगर ऐसी वैल्यू हो जिनका पावर दिया हो तो यूनिट प्लेस कैसे निकालते हैं। इसे निकालने के लिए जो सात दिया हुआ है सात लिख दिया और क्या करते हैं, अगर ये वैल्यू पावर की वैल्यू अगर चार से ज़्यादा हो तो हम लोग चार से डिवाइड कर कर उसका शेष निकालते हैं, रिमाइंडर निकालते हैं कि चार से डिवाइड करने के बाद शेष क्या होता है, जो शेष बचेगा वही इसका पावर बन जाएगा। तो अगर इसमें चार से डिवाइड करते हैं तो इसमें पूरा का पूरा चार से डिवाइड हो जाएगा। तो अगर चार से डिवाइड करने पर पूरा डिवाइड हो जाता है तो पावर क्या रखते हैं, हमेशा सात चार रखते हैं, तो इसका पावर चार रखेंगे। बताया था लास्ट क्लास में, अगर नहीं समझ में आ रहा होगा तो लास्ट वीडियो आप लोग देख लीजिएगा, यूनिट प्लेस पार्ट वन, आपको समझ में आ जाएगा कि कोई भी संख्या के यूनिट प्लेस निकालने के लिए जब पावर दिया हो तो बहुत बड़ी संख्या हो तो पहले तो यूनिट प्लेस तो लिख लिया, उसके बाद जो भी पावर दिया होता है उस पावर में चार से डिवाइड करते हैं, चार से डिवाइड करने पर जो शेष बचेगा वही यहाँ पर पावर रखते हैं। अगर शेष बचेगा तो मान लो कि शेष बचा ही नहीं, जैसे इसको इस केस में आ गया इसमें कोई शेष बचा ही नहीं, तो जब शेष नहीं बचेगा तो पावर हमेशा चार रखेंगे, मतलब पूरी की पूरी संख्या जब कट गई तो पावर चार रखेंगे, तो ये पूरा का पूरा चार से डिवाइड हो जाएगा, इसलिए पावर चार होगा। प्लस कर दिया। अब यहाँ पर दो है, इसकी वैल्यू क्या है? ट्वेंटी नाइन। चार से डिवाइड करेंगे तो चार सात अट्ठाईस कट जाएगा, एक बचेगा तो एक यहाँ पर मैंने लिख दिया, प्लस थ्री कर दिया, प्लस यहाँ पर UNIT प्लेस क्या है? फाइव है। तो मैं बताते फाइव का UNIT प्लेस हमेशा फाइव होगा। बता चुका हूँ कि जीरो का UNIT प्लेस हमेशा जीरो होता है, वन का UNIT प्लेस हमेशा वन होता है, फाइव का UNIT प्लेस हमेशा फाइव होता है और सिक्स का UNIT प्लेस हमेशा सिक्स होता है। मतलब ये संख्याएं आपको अगर UNIT प्लेस पर देखें तो आपको सॉल्व करने की आवश्यकता नहीं, डायरेक्टली भी लिख सकते हैं। कब? जीरो अगर UNIT प्लेस पर हो तो हमेशा जीरो ही बनेगा, वन अगर UNIT प्लेस पर यहाँ पर हो तो हमेशा वन ही बनेगा, अगर यहाँ पर फाइव था तो हमेशा ये फाइव ही आ जाएगा, और यहाँ पर अगर सिक्स होता तब भी सिक्स होता। निकालेंगे उस मेथड से तब भी आएगा, लेकिन उतना करने की आवश्यकता आपको नहीं है। उसके बाद मैं आपको ये बताऊं कि चार की पावर सात को अगर हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो सात इंटू सात, इसका मतलब हो कि सात इंटू सात इंटू सात इंटू सात हुआ। तो यहाँ पर देखें सात सात उनचास, और यहाँ भी देखें सात सात उनचास, तो उनचास उनचास का UNIT प्लेस निकालना है, मतलब नौ और नौ का इक्यासी हो जाएगा, UNIT प्लेस क्या बन जाएगा वन। तो अगर ऐसे हम लोग निकालेंगे तो देखो सात से अगर निकालना चाहते हैं तो सिंपल तरीका से ऐसे करना चाहिए कि सात सात उनचास, नौ आ गया UNIT प्लेस, नौ सात तिरसठ, तीन आ गया UNIT प्लेस, तीन सात इक्कीस, UNIT प्लेस एक आ गया। तो ऐसे कर कर भी इन्हें वैल्यू को निकाल लेंगे, मतलब इसको सॉल्व करने के बाद जो वैल्यू आएगी उसका इकाई अंक एक होगा, यहाँ पर ये दो होगा और यहाँ पर ये पाँच होगा। इसको जोड़ दिया तो पाँच, एक प्लस दो तीन, तीन प्लस पाँच आठ, मतलब इसका UNIT प्लेस की जो वैल्यू आ गई, UNIT प्लेस की जो वैल्यू आ गई, ये UNIT प्लेस की वैल्यू आठ हो गई। तो ऐसे केसेस में UNIT प्लेस निकालने का तरीका ये हो कि जब भी किसी भी संख्या को पावर के रूप में प्लस करना हो या सब्ट्रैक्ट करना हो तो UNIT प्लेस कैसे निकालेंगे। तो प्लस वाले सिस्टम को आपको सिखा दिया कि अगर प्लस करना हो तो इसका UNIT प्लेस ऐसे निकाला जाएगा। एक एग्जाम्पल और लेता हूँ आपको, उससे समझ में आ जाएगा बेटर तरीका से। जैसे चौथा नंबर क्वेश्चन ले रहा हूँ कि आपके पास एट वन सिक्स हो, इसकी वैल्यू है थ्री नाइन टू, प्लस है seven two seven zero one है, ये थ्री सेवन नाइन, अब प्लस है टू वन थ्री है, इसका power two seven eight five. अब इसकी वैल्यू का UNIT प्लेस निकालना हो कि इसको सॉल्व करने के बाद जो इकाई का अंक आएगा, UNIT प्लेस आएगा, उसकी वैल्यू क्या होगी। तो मैंने बताया था कि छः में हमेशा सिक्स ही में, सिक्स में हमेशा सिक्स रहेगा, तो यहाँ पर तो सिक्स ही बन जाएगा। वन में भी बताया था हमेशा वन आएगा, और ये निकालना होगा थ्री का। अब ये अगर थ्री का नहीं निकल, ऐसे तो नहीं होगा डायरेक्टली, तो क्या करेंगे, इस वैल्यू में हम लोग को चार से डिवाइड करना होगा, और चार से डिवाइड करने के बाद शेष देखना होगा कि शेष की मतलब वैल्यू क्या आ रही है, मतलब रिमाइंडर क्या आ रहा है।
रिमाइंडर अगर पूरी देखिए, अगर चार से डिवाइड कर कभी भी रिमाइंडर निकालना हो तो सिंपल सी बात है, अगर संख्या बहुत बड़ी हो, बहुत संख्या बड़ी हो तो लास्ट के दो अंक में डिवाइड कर कर जो रिमाइंडर आएगा वो पूरी संख्या में डिवाइड करने के बाद भी रिमाइंडर वही आएगा। इसका मतलब कि सत्ताईस पचासी में चार से जो डिवाइड करने पर जो शेष बचेगा, अगर पचासी में हम लोग केवल डिवाइड करें चार से तो शेष वही बचेगा हमेशा। आप चेक कर कर देख लेना। तो अगर चार से इसमें डिवाइड करें तो चार दूना के आठ, पूरा कट गया, चार एक कम चार, चार खत्म हो गया, एक बच गया शेष। तो यहाँ पर पावर एक कर लेंगे, क्या करेंगे, पावर एक कर लेंगे। तो six plus one plus three, six plus one plus three क्या हो गया, टेन। इसका इकाई अंक क्या हो गया, इसका UNIT प्लेस क्या हो गया, UNIT प्लेस हो गया जीरो। तो इसे हम लोग बोल सकते हैं कि इसके UNIT प्लेस का मान जीरो होगा। ये तो बात समझ में आ गई है आप लोगों को, उम्मीद करता हूँ कि ये बातें समझ में आ गई। अब तीसरी वैल्यू आपको निकालने सिखा रहा हूँ कि तीसरी वैल्यू को हम लोग कैसे निकालेंगे। जस्ट फॉर एग्जांपल ले रहा हूँ question number five. Question number five में हम लोग को क्या करना होगा, अगर मानस के रूप में दिया हो, जैसे आपको सेवन वन थ्री का पावर टू नाइन एट सिक्स है और यहाँ पर मानस करना है आपके पास एट वन फाइव की पावर पावर ट्वेंटी वन, इसकी वैल्यू निकालना है। तो देखो इसका UNIT प्लेस पहले निकालेंगे तो यहाँ पर तीन है, थ्री है, थ्री के बाद क्या होगा, पूरी वैल्यू में चार से डिवाइड करेंगे और चार से डिवाइड कर शेष निकालने की कोशिश करेंगे। मैंने आप लोग को वह भी बताया कि पूरी वैल्यू में ना डिवाइड कर अगर लास्ट के दो अंक में भी डिवाइड करते हैं तो शेष का मान वही बचता है। इसका मतलब अगर लास्ट के दो अंक में मतलब 86 में डिवाइड करेंगे तो जो शेष बचेगा वही शेष बचेगा जब 29 और 86 में डिवाइड करेंगे तो। तो हम लोग उतना बड़ा डिवाइड करने की क्यों कोशिश करें, तो चार दूना के आठ, चार एक कम चार, दो बच जाएगा शेष। अगर आप 86 में चार से डिवाइड करते हो तो चार दूना के आठ खत्म हो गया, छः बचा, चार एक कम चार, बचा शेष क्या, दो बचा। इसका मतलब शेष यहाँ पर दो बचेगा, जो भी शेष बचेगा वही रख देंगे। अगर पूरा का पूरा संख्या कट जाता है, कोई शेष ही न बचता हो तो हमेशा पावर चार रखते हैं। आपको बता चुका हूँ, फिर बता दिया कि अगर संख्या पूरी कट गई होती तो शेष चार रखते हैं। मानस यहाँ तो पाँच ही होगा, पाँच पर हमेशा पाँच ही होगा। या ऐसे भी देख लीजिए, इक्कीस में अगर चार से डिवाइड कर देते हैं आप तो चार पाँच बीस, बीस तक कट गया, एक बचा, वही एक यहाँ पर पावर अगर एक रखते तब भी वही मान आता। तो इसकी वैल्यू नाइन, इसकी वैल्यू फोर, आ गया चार। मतलब इसमें हम लोग बोल सकते हैं कि UNIT प्लेस यहाँ पर जो हुआ क्या हो गया, चार हो गया। एक एग्जाम्पल और लेंगे आप लोग को, कभी भी माइनस करना हो या प्लस करना हो तो ऐसे ही वैल्यू निकल जाएगी। एक एग्जाम्पल मैं आप लोग के सामने और लेना चाहूँगा UNIT प्लेस वैल्यू निकालने के लिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका, जैसे एक एग्जाम्पल और ले लो यहाँ पर कि थ्री वन एट है, थ्री वन एट की पावर जो है आपके पास आ गई two nine five, two nine five three. Minus करना है आपको वन टू थ्री की पावर ट्वेंटी टू। अब इसका आपको निकालना है क्या, UNIT प्लेस निकालना है कि इसका UNIT प्लेस क्या होगा। इसे सॉल्व करने के बाद जो इकाई का अंक आए वो इस इकाई के अंक का मान क्या होगा, यही हम लोग को सॉल्व करना है। तो हम लोग ये देखते हैं कि इसे कैसे सॉल्व करें। देखो सिंपल सी बात मैं ये कहना चाहूँगा आप लोगों से कि ये कोई टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। ऐसे जितने भी क्वेश्चंस होते हैं UNIT प्लेस की वैल्यू निकालना, अभी भी पार्ट टू चल रहा है, पार्ट थ्री करेंगे कि पार्ट थ्री में कैसे UNIT प्लेस की वैल्यू की मान निकालने के लिए आएगा, ऐसे क्वेश्चन कैसे पूछे गए हैं, और इसका पार्ट फोर बता दूंगा। इसका मतलब कि कोई भी आपके पेपर में कोई भी किसी तरह का क्वेश्चन UNIT प्लेस रिलेटेड आए तो वो क्वेश्चन आप लोगों से ना छूटे, ये मेरी गारंटी है। अगर ये पूरे वीडियो को सिस्टमेटिक तरीका से एक बार दो बार आप देख लेंगे और जो चीज़ें बता रहे हैं उन्हें याद रखेंगे तो हंड्रेड परसेंट चीज़ें होंगी। मैं आपको ये बोलता हूँ कि सौ अगर पीटी के में पच्चीस क्वेश्चन आते हैं तो पच्चीस के पच्चीस क्वेश्चन बन जाएंगे, पूरा का पूरा क्लास अटेंड कर लीजिएगा तो। या मेंस में अगर सौ क्वेश्चन आते हैं तो सौ में कुछ भी नहीं तो नाइन्टी फाइव क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हैं। बस चीज़ों को पेशेंस के द्वारा, पहले पेशेंस बनाइए और एक एक कर कर वीडियो को आप देखना प्रारंभ कीजिए। जैसे आपका आठ है, अब आठ का क्या करेंगे हम लोग, अब आठ में हम लोग को पावर क्या होगा, अब यहाँ बहुत बड़ी वैल्यू है तो पूरी वैल्यू में ना डिवाइड करके हम लोग को लास्ट के दो अंक में डिवाइड करना सिखा दिया हूँ। तो चार एक कम चार, यहाँ पर बच जाएगा एक और यहाँ पर तीन हो गया, तो चार तिया बारह मतलब एक बच जाएगा, तो आठ की पावर एक और यहाँ पर तीन है, चार से डिवाइड करेंगे चार पाँच बीस, क्या बच जाएगा, दो बच जाएगा। तो यहाँ पर आठ का पावर एक का मतलब आठ हो गया, तीन का पावर दो का मतलब नौ हो गया, तीन की पावर दो का मतलब हो गया तीन इंटू तीन, मतलब इसकी वैल्यू नौ हो गई। तो आठ माइनस नौ, तो बहुत सारे बच्चे ये काम करते हैं कि आठ minus one equal to minus one लिख देते हैं कि आठ में से नौ को माइनस करेंगे तो माइनस वन होगा, लेकिन बेटा ऐसा नहीं होगा। तो ऑप्शन में माइनस वन भी दिया रहता है, लेकिन आपका आंसर गलत होगा, माइनस वन इसका आंसर नहीं होगा। इसका आंसर क्या होगा, आप ये मान कर चलो कि हम लोग ये केवल UNIT प्लेस लिखे हैं, हम लोग यहाँ पर जो लिखे हैं वो केवल और केवल UNIT प्लेस लिखे हैं। बहुत सारे नंबर रहे होंगे यहाँ पर और यहाँ पर आठ रहा होगा, और नीचे वाला भी बहुत सारे नंबर रहे होंगे और यहाँ पर नौ होगा। बट ऑब्वियस है कि ये संख्या जो आएगी पूरी वो ज़्यादा होगी इस संख्या से। अब आप बताओ कि आठ में से नौ माइनस नहीं होगा, तो आप क्या करते हैं, इसके संख्या अगर पीछे कोई संख्या होती है तो आप क्या करते हो, यहाँ से एक कैरी लेते हो, तो कैरी लेने के बाद क्या होगा, आप आठ में से नौ माइनस करके अठारह में से माइनस करोगे नौ को, तो अठारह में से नौ माइनस करोगे तो नौ बच जाएगा, eighteen minus nine equal to nine, तो इसका आंसर हो गया नाइन।
तो इसकी यूनिट प्लेस की वैल्यू क्या हो गई, नाइन हो गई। ध्यान देना, ये बहुत ही मतलब इसीलिए मैं इसको एग्जांपल में ले लिया हूँ कि आप लोग मोस्टली गलती करोगे, सर ने तो बता दिया कि माइनस करना है तो आठ में से नौ को माइनस करके माइनस एक लिख दोगे, लेकिन वो आंसर आपका गलत हो जाएगा। आंसर राइट क्या होगा कि इसमें अगर यहाँ पर एट, अगर ये संख्या बड़ी है, लास्ट वाली संख्या माइनस के बाद वाली संख्या बड़ी है, तो अगर यहाँ पर जो भी संख्या है उसमें एक और बढ़ा लेना। अगर आठ है तो इसे अठारह पढ़ना होगा, पाँच है तो इसे पंद्रह पढ़ना होगा, चार है तो इसे चौदह पढ़ना होगा, एक है तो इसे ग्यारह पढ़ना होगा, दो है तो इसे बारह पढ़ना होगा। मतलब अगर आठ है तो अठारह पढ़ लिया तो अठारह माइनस नौ की वैल्यू क्या हो जाएगी, नौ हो जाएगी। अगर जस्ट फॉर एग्जाम्पल तो इसका यूनिट प्लेस क्या आ जाएगा, इसका यूनिट प्लेस प्लेस जो वैल्यू हुई वो नाइन हो गई। अगर मान लो कि एग्जाम्पल के रूप में अगर दूसरा मैं ले रहा हूँ क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन ले रहा हूँ, एग्जाम्पल और दे दे रहा हूँ, जैसे यहाँ पर थ्री फाइव वन है, थ्री फाइव वन की power three nine three nine seven है, माइनस कर दिया टू वन थ्री का पावर आपको कर दिया मैंने one two three, one two one. अब इसका यूनिट प्लेस निकालने की बात कर रहा हूँ कि इसके वैल्यू का यूनिट प्लेस क्या होगा। तो बहुत ही सिंपल सा है कि एक का हमेशा एक ही रहेगा, पावर कुछ भी हो, एक में हमेशा एक होगा, जो मैं आपको बता दिया था। तो यहाँ पर हम लोग एक लिख सकते हैं, वन लिख सकते हैं। यहाँ पर निकालेंगे तो तीन का पावर क्या है, इसमें चार से डिवाइड करेंगे तो चार पाँच बीस, एक बच जाएगा शेष, एक लिख देंगे तो एक माइनस थ्री। अब एक माइनस थ्री क्या लिखेंगे हम लोग, क्या माइनस टू लिखेंगे? नहीं लिखेंगे। एक को क्या बोलेंगे, एलेवन, एलेवन माइनस थ्री करेंगे तो एलेवन माइनस थ्री करने पर क्या होगा, ग्यारह माइनस तीन इक्वल टू आठ होगा। तो इसे हम लोग बोल सकते हैं कि इसका यूनिट प्लेस जो होगा वो आठ होगा। तो ये तरह आपको मैं आपको आज सिखा दिया कि मल्टीप्लाई में कैसे निकालेंगे, प्लस या माइनस में यूनिट प्लेस कैसे निकालेंगे, ये मेरा दूसरा पार्ट हो गया। तो मैं इसी तरह से यूनिट प्लेस का पार्ट थ्री स्टार्ट करूंगा आप लोगों के सामने। तो आज अब अगली वीडियो में आप लोगों को यूनिट प्लेस पार्ट थ्री मिलेगा। और मैं ये बोलूँगा कि पेशेंस के साथ, देखो मैं बार बार बोलता हूँ कि पेपर जो है कोई जादुई छड़ी नहीं है कि मैंने कोई जादू चलाया और आपने सीधे सीधे पेपर निकाल लिया, कोई भी टीचर जादू चला दिए, ऐसा बेटा होता तो सभी बच्चे सेलेक्ट हो गए होते किसी भी टीचर से पढ़कर, लेकिन ऐसी पॉसिबल नहीं है। इसलिए पेशेंस के साथ चीज़ों को आपको पढ़ना होगा और परिश्रम करना होगा। अगर पढ़ते हैं और परिश्रम करते हैं तो पूरा का पूरा जो है हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन गारंटेड है। अगर ऐसा नहीं कर पाते हम लोग और उम्मीद करते हैं कि हम लोग का सिलेक्शन हो जाए, पेपर पास हो जाए, तो ऐसा कोई नहीं है कि कोई भगवान आकर आपको पेपर लिखेंगे और आप पास कर जाएंगे। तो इसीलिए अपने परिश्रम पर आप लोग को फेथ करना चाहिए हमेशा। और मैं ये बोलूँगा कि आप लोग ये ज़रूर करें कि क्योंकि मैं मैं आप लोगों से कोई पैसे नहीं मांग रहा हूँ, ना आप लोग पैसा मुझे दे रहे हैं। बस मैं ये बोलूँगा कि मैं वीडियो को कंटिन्यू करूँ और हमेशा वीडियो बनाकर आपको दूँ। इसके लिए प्लीज़ आप अपने वीडियो को, मेरे वीडियो को शेयर करें, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। यही आप लोगों से मेरा एक ये है, जिससे कि मैं वीडियो बनाने में मेरा मन लगे, अपलोड करने में मन लगे, लगे ना कि हाँ भाई मैंने इतना परिश्रम कर रहा हूँ तो इस परिश्रम का कोई ना कोई बेनिफिट किसी न किसी स्टूडेंटों को हो रहा है। तब इसलिए वीडियो को कंटिन्यू करने में मैं भी आप लोग का सहयोग करूँगा। तो यही करूँ, सोच बोल रहा हूँ कि आप लोग इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर ज़रूर करें। चलिए नेक्स्ट वीडियो में फिर।